हर्याना की सोनीपत में युफ्ती को डिजिटल अरेस्ट कर 6,85,000 रुपे ठग लिये गए हैं इस मामले की शिकायत मिलने के बाद साइबर थाना पुलिस ने गिरो का बंडा फूर किया है पुलिस ने राजिस्थान में दौसा स्थित लाल सौट से 9 आरोपियों को पकड़ा है ये सभी आरोपी गुजरात, राजिस्थान, महराश्ट और उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं आरोपियों की गिरफतारी से देश भर में ठगी के 95 मामले और 2473 शिकायतों का खुलासा हुआ है ये लोग 8 करोट 78 लाक रुपे की ठगी कर चुके हैं जानकारी के अनुसार सोनीपत की महिला ने बीते 4 अक्टूबर को साइबर थाना पुलिस से मामले की शिकायत की थी इसमें महिला ने कहा था कि डिजिटल अरेस्ट कर मुझसे 6,85,000 की ठगी की गई है एक अक्टूबर को वाट्सेप पर वीडियो कॉल आया था जिसमें दूसरी तरफ से बात कर रहव्यक्ती पुलिस की वर्दी में था उसके पीछे बोड पर मुंबई पुलिस लिखा था उसने कहा था कि आपके SBI के क्रेडिट कार्ड पर बड़ी राशी बकाया है जब महिला ने कहा कि मेरे पास SBI का क्रेडिट कार्ड नहीं है तो उसने कहा कि क्रेडिट कार्ड का गलत लेंदेन में प्रयोग हुआ है उसने किसी अन्य से बात की थी जिसे CBI यदिकारी बताया गया था तब कहा गया था कि आपको गिरफतार किया जाएगा कानूनी कारवाई से बचाने के लिए रुपे जमा करवाने को कहा गया महिला को डराया कि उनका नाम पूर्व बैंक प्रभंदन विने के मनी लॉंडरिंग के मामले से जुड़ा है यह भी डर दिखाया कि उनका मामला राष्ट्रे सुरक्षा से जुड़ा है इस मामले में एक बड़े नेता को जेल भेजा चाचुका है। इसके बाद महिला ने डर के चलते अलग-अलग खातों में 6,85,000 रुपे जमा कराए। जब महिला को धोखा-धड़ी का एहसास हुआ तो मामले की शिकायत साइबर थाने में की गई। साइबर थाना पुलिस ने 9 आरोपियों को पकड़ लिया है। इनमें महराश्टर के पेट सांगली निवासी मोशिन, गुजरात के सूरत के धर्मिष्ठा पार्क में रहने वाले विरानी विवेक, गुजरात के सूरत निवासी विनेश टांग, सूरत के शिव नगर सुदामा चौक निवासी अकाश गोयानी, सूरत के दस्ति पुरा बाजार निवासी बिल्ली मोरिया मुहमत अमन, यूपी के लक्नओं हसन गंज निवासी तुशार प्रताप, राजस्थान के जोदपूर के निवासी श्रवन, उर्फ काकू, जोदपूर के निवासी मुकेश विप् रवीन चौधरी शामिल है, पुलिस ने गिरफतार आरोपियों से 3,36,000 रुपए, 11 मोबाईल, डेबिट कार्ड और चेक बुक बरामत की है